Karl Benz का जन्म कार्ल फ्रेडरिक माइकल वेलेंट के रूप में 25 नवंबर 1844 को मुहलबर्ग में हुआ था, जो अब जर्मनी के कार्लसरुए का हिस्सा है। बाद में उन्होंने बर्था रिंगर से शादी के बाद अंतिम नाम बेंज अपनाया। KarlBenz ने प्रौद्योगिकी और यांत्रिकी में प्रारंभिक रुचि दिखाई, जिसके कारण उन्होंने इंजीनियरिंग में अपना करियर बनाया। उन्होंने कार्लसरुए पॉलिटेक्निक और बाद में कार्लसरुए विश्वविद्यालय में अध्ययन किया। 1871 में बेंज ने अपनी पहली कंपनी, एक मैकेनिकल वर्कशॉप की स्थापना की, जहां उन्होंने गैस इंजन पर काम करना शुरू किया। इंजन डिजाइन के प्रति उनके नवोन्मेषी दृष्टिकोण के कारण पिछले कुछ वर्षों में कई पेटेंट प्राप्त हुए। हालांकि Motorwagen पर उनके काम से उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली। अठारह में KarlBenz ने अपने Motorwagen का विकास पूरा किया, जो गैसोलीन द्वारा संचालित आंतरिक दहन इंजन द्वारा संचालित था। इस वाहन को व्यापक रूप से व्यवहारिक उपयोग के लिए डिजाइन किया गया पहला automobile माना जाता है। Motorwagen में तीन पहिए, एक ट्यूबलर स्टील फ्रेम और एक सिंगल सिलेंडर, चार स्ट्रोक इंजन था। इसकी अधिकतम गति लगभग 16 किलोमीटर घंटा थी और इसकी मारक क्षमता लगभग 40 किलोमीटर थी। जनवरी 1886 में बेंज ने अपने Motorwagen का पेटेंट कराया और इसने automotive उद्योग की शुरुआत को चिन्हित किया। हालांकि, शुरुआती बिक्री धीमी थी और उन्हें वित्तीय चुनौतियों का सामना करना पड़ा। यह उनकी पत्नी BerthaBenz थीं, जिन्होंने वाहन को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अगस्त 1888 में, कार्ल की जानकारी के बिना, बर्था अपनी क्षमताओं को प्रदर्शित करने और सार्वजनिक रुचि पैदा करने के लिए अपने बेटों के साथ छियानवे किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करते हुए पहली लंबी दूरी की automobile रोड यात्रा पर Motorwagen ले गई। जैसे जैसे automotive उद्योग बढ़ने लगा, बेंज की कंपनी Benz and सी फली फूली। उन्होंने अपने automobile design में सुधार करना जारी रखा और वर्षों तक विभिन्न मॉडल विकसित किए। 1926 में बेंज की कंपनी का डैमलर मोटरिंग गेसेलशाफ्ट डीएमजी के साथ विलय हो गया और ब्रांड mercedis bens बना, जो विश्व स्तर पर सबसे प्रसिद्ध automotive निर्माताओं में से एक बन गया। आधुनिक automobile के जनक के रूप में एक स्थायी विरासत छोड़कर KarlBenz का 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को जर्मनी के लाडेनबर्ग में निधन हो गया। उनके अभूतपूर्व आविष्कार ने परिवहन में क्रांति ला दी और उस विशाल automotive उद्योग की नींव रखी जिसे आज हम जानते हैं।